नमस्कार, मीडिया बोल के 19वें अंक में आपका एक बार फिर स्वागत है। हम आज बात करेंगे मानहानि पर और 15 दिनों पहले, ठीक 15 दिनों पहले हमने इस विषय पर चर्चा की थी। इसके दूसरे जो इश्यूज़ थे, दूसरे जो पहलू थे, उस वक्त एम के वेणु भी हमारे साथ थे, हरतोष बाल थे कारवान मैगजीन के। हमें नहीं मालूम था कि ऐसे हालात फिर आ जाएँगे कि हमें मानहानि के कुछ नए इश्यूज़ को लेकर डिस्कस करना पड़ेगा और इस मुद्दे पे, इस मसले पे द वायर का अपना ही आ, मसला होगा। द वायर ने 8 अक्टूबर को एक ख़बर छापी, बेहद एक्सक्लूसिव खबर। वायर ने अपनी तरफ से इस खबर में कुछ भी ऐसा नहीं रखा जिसे कहा जाए कि वो किसी की मानहानि कर, कर रही है। वो रिपोर्ट रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज की जो रिपोर्ट है, जो उसके दस्तावेजी जो साक्ष्य हैं, जो रिपोर्ट है पूरी उसमें दस्तावेज में, उसी के हवाले रोहिणी सिंह ने द वायर के लिए वो रिपोर्ट फाइल की। चूंकि देश के एक अत्यंत शक्तिशाली राजनेता के पुत्र की कहानी थी, जय शाह की कहानी थी, इसलिए आ, वो बड़ा मुद्दा बन गई। मानहानि का मामला ठोका गया, 100 करोड़ की मानहानि, आपराधिक मानहानि। ये जो पहलू हैं अदालत में जाएंगे, हम उस पर चर्चा नहीं करेंगे। लेकिन हमारा ये कहना है कि अपने देश में मानहानि के ऐसे मसले, इसमें पत्रकारिता जो पहले से सिमट रही है, जो पहले से पिचक रही है, वो मानहानि के ऐसे मसलों से कैसे आतंकग्रस्त है, इसके कई पहलू दिखते हैं कि वायर की रिपोर्ट छपी, वायर की रिपोर्ट को लेकर समाज में, सियासत में हर जगह चर्चा हुई। यहाँ तक कि लोग ट्रेन में, मेट्रो में, बसेज में और तमाम जगहों पर चर्चा करते नजर आए। लेकिन भारत के अखबारों के एक बड़े हिस्से में, टेलीविज़न चैनलों के बड़े हिस्से में इस पर चर्चा करना मुनासिब नहीं समझा गया। तो इस तरह की दहशत, इस तरह का आतंक आज के दौर में खासकर रूलिंग जो एलीट है, उसके जो ओहदेदार हैं बड़े, उनका बन गया है हमारे समाज पर, जो पहले कभी नहीं दिखता था। हम इन्हीं इसी विषय पर आज बात करेंगे। हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। हमारे साथ एम के वेणु हैं, द वायर के फाउंडिंग एडिटर, और हमारे साथ रवीश कुमार हैं, एन डी टी वी इंडिया के आ, स्टार एंकर। हम आप दोनों का आ, बहुत स्वागत करते हैं और शुरुआत एम के वेणु हम आपसे ही करेंगे। हमारा ये कहना है कि जब हमने आ, पिछली दफ़ा बात की थी तो हमें आ, ये तो अंदाज़ा था कि हमारे देश के कितने अखबारों, कितने पत्रकारों पर ये मामला है, और आपने स्वयं चर्चा की कि कई ऐसी केसेज हुई हैं जो इम्फाल तक में हुई हैं। अभी मैं देख रहा था कि आ, ऐसी केसेज जिनके सारे के सारे किरदार दिल्ली या मुंबई में रहते हैं, उनको भी सिलचर में किया गया है। ऐसे भी कारवान मैगजीन पर सिलचर में केस चल रहा है। तो ये क्या आपको लगता है कि जो इस बार the wire magazine, the wire में जो रोहिणी सिंह की रिपोर्ट पर ये जो मामला ठोंका गया है, इसके पीछे आपको क्या लगता है कि क्योंकि बिल्कुल साफ साफ इस ये रिपोर्ट ऐसी है कि बात बोलेगी हम नहीं। I mean Rohini Singh ने अपनी ओर से कोई बात नहीं कही है, उन्होंने तो बस उसको पेश किया है, आंकड़े दिए हैं और वो तथ्य हैं, ठोस तथ्य हैं।
आंकड़े दिए।
तो इसको लेकर मानहानि का मामला बनाना, इसके पहले ही वकीलों का आ, की पूरी एक टीम का ये कहना कि अगर आपने छापा तो हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, तमाम तरह की धमकी, तो इस पूरे प्रसंग में आपको क्या कहना है वायर की तरफ से संक्षेप में?
देखिए Urmilesh जी, ये इस केस में क्योंकि जैसे आपने कहा कि बहुत ही शक्तिशाली नेता अमित शाह जी के बेटे के का माम उनकी जो बिजनेस और उनके जो बिजनेस की जो बैलेंस शीट्स के जो आंकड़े आरओसी से निकाल के रोहिणी सिंह ने रखा, तो इस पे मानहानि का जो जो उन्होंने नोटिस भेजा है वो मेरे हिसाब से वो इसलिए भेजा है ताकि 100 करोड़ का एक सिविल डैमेजेस सूट और क्रिमिनल डेफेमेशन, और उसमें लिखा है, जो नोटिस आया उसमें लिखा है कि कि और कोई भी इस वायर के इस स्टोरी को रिप्रोड्यूस करे और इसके बारे में और चर्चा करे तो ये उन पे भी आ, आ, उनको भी इसमें घसीटा जाएगा। तो ये एक क्लियर थ्रेट था
कि मीडिया का और कोई हिस्सा?
या ये ये पूरे वायर के ज़रिए पूरे मीडिया को उन्होंने एक एक चेतावनी दी है कि कोई, तो मुझे लगता है कि शायद वो भी एक वजह हो सकती है कि और मीडिया ने जो करना चाहे भी वो उन्होंने इसके बारे में ज़्यादा फॉलोअप नहीं किया। हालांकि कुछ लोगों ने किया और मैं हमें सपोर्ट बहुत मिला पब्लिक से, इतना सपोर्ट और इतना प्यार मिला है कि आप विश्वास नहीं कर सकते। और जैसे रवीश जी ने भी प्रोग्राम अपने किया, एनडीटीवी ने किया, और मेरा मैंने देखा है कि जो रीजनल जो अखबार हैं, जैसे वेस्ट बंगाल के अखबार हैं, केरल के जो अखबार हैं और उड़ीसा के अखबार हैं, तमिलनाडु, आंध्रा, इन्होंने इन्होंने खुल के छापा है इस चीज़ को और फॉलोअप भी किए हैं और इंटरव्यूज़ भी किया।
प्राइम टाइम में किया, यस मैं जी।
मगर जो हिंदी बेल्ट के जो अखबार हैं, हिंदी क्षेत्र के बड़े अखबार हैं, जागरण, भास्कर, वो लोग किसी वजह से बिल्कुल सहम गए, थोड़े डर से गए। उन्होंने अमर उजाला भी, मेरी अमर उजाला के मालिक से इससे बात भी हुई थी, तो उन्होंने पीयूष गोयल पीयूष गोयल ने जो इतना आगे आके मिनिस्टर ने डिफेंड करा, तो ये ज़रूरी हो गया उनको कि पीयूष गोयल का बयान दें, मगर पीछे उन्होंने बैकग्राउंड वायर का ठीक से दिया नहीं।
लेकिन लेकिन रवीश, यही बात हम आपसे पूछना चाहते हैं क्योंकि आप हिंदी <coughs> पत्रकारिता में एक बड़े नाम भी हैं और आपने इस विषय पर बगैर किसी दहशत में आए आपने प्राइम टाइम में एक शो किया, बहुत महत्वपूर्ण शो था, कुछ और चैनल्स चैनल्स ने भी किया, खासकर अंग्रेजी में एक आध, लेकिन ज़्यादातर चैनलों में एक ऐसे चैनल के बारे में जानता हूँ जिसकी छवि बहुत अच्छी है और वहाँ पर यह तय हुआ था कि ये ज़रूर प्रोग्राम होगा the wire और रोहिणी सिंह की रिपोर्ट के हवाले, लेकिन ऑल ऑफ सडन रात को जो प्राइम टाइम उनका था उसमें वो प्रोग्राम गिर गया, दूसरा प्रोग्राम हुआ। तो हम समझ सकते हैं इन चीज़ों को। लेकिन ओवरऑल जो वेणु कह रहे हैं कि भाई इंडियन एक्सप्रेस ने भी छापा, दूसरे कुछ एक अखबारों ने छापा, बाहर के अखबारों ने इस पर छापा, क्योंकि बहुत बड़ी खबर यह है। इस, ये इस ये इतनी बड़ी खबर है कि देश के तमाम हिस्सों में इस पर डिस्कस किया गया, चाहे वो समाज हो चाहे सियासत हो। येचुरी साहब बोल रहे हैं, राहुल गांधी बोल रहे हैं, कपिल सिब्बल बोल रहे हैं, आरजेडी के लोग बोल रहे हैं, एसपी के लोग बोल रहे हैं, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग बोल रहे हैं, लेकिन हिंदी मीडिया का बड़ा हिस्सा, इवन अंग्रेजी मीडिया का बड़ा हिस्सा खामोश क्यों?
क्योंकि वो एक राजनीतिक दल की तरफ से जनमत को मैनेज कर रहा है। उसे लगता है कि एक पार्टी का काम करना ही राष्ट्र निर्माण का आजकल काम है। तो इसमें उसने एक, एक बात तय कर ली है कि आम तौर पर हम समझते हैं कि अखबार पाठक के प्रति झुका रहता है, पर इस बार आप देख रहे हैं कि अखबार जो है वो पाठक से बगावत कर चुके हैं कि अखबार वो रिवोल्ट कर गए हैं सारे हिंदी के अखबार कि तुम जो पाठक हो हमारे लिए कुछ भी नहीं हो, तुम मसले जाओ, मचल दिए जाओ, कुचल दिए जाओ, है ना, हम तुम्हारी परवाह नहीं करेंगे, लेकिन हम सत्ता के लोगों को बचाने का काम करते रहेंगे। ये साफ हो गया है। उस मानहानि में ज़रूर लिखा हुआ है कि जो दूसरा छापेगा या शेयर करेगा उसको भी हम लपेटेंगे। आ, उसका असर हुआ होगा, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि वो एक पंक्ति ना भी होती तो भी ये कवर नहीं करते, तो भी ये कवर नहीं करते।
तो भी
लेकिन मैंने तो हज़ारों लोगों को सड़क पे और चाय की दुकानों पे बात करते हुए देखा है। मैं सोच रहा हूँ कि उनकी सूची अगर मिल जाए या वो खुद को समर्पित कर दे तो देखे ये मानहानि करने वाले उन पे मानहानि करते हैं कि नहीं, जो दिन रात ट्विटर पे कर रहे हैं और सब चीज़ लोग बात करें, क्या आप उस पर मानहानि कर पाएंगे? हमारे संपादकों का चरित्र बदल गया है, वो बदलता ही रहता है एक प्रक्रिया के तहत, हम जानते हैं। ये जो मानहानि का काम ये किया है कि इससे संपादकों को एक नैतिक शक्ति मिली है। देखिए, भ्रष्ट लोगों की भी नैतिक शक्ति होती है। वो क्या होती है कि परिवार चलाना है, मजबूरी है तो हम करप्शन कर रहे हैं, दुनिया में इतना सारा कैसे खर्चा होगा, दान देना है, दहेज देना है। तो इससे करप्ट और दबे हुए संपादकों को एक नैतिक बल मिला है अपने संवाददाताओं को संदेश देने का कि गलती से भी ऐसी स्टोरी के नज़दीक मत पहुंच जाना। दुर्घटना, ट्रक ट्रॉली दुर्घटना, टक्कर की खबरें कवर करो, कहीं गोली चल जाए वो वो कवर करो, और इस तरह की मंत्री आ जाए आपके ज़िले में तो उसका जो भी बयान हो अनाप शनाप, 90% झूठ ही बोलते हैं तो वो बयान वो कवर करो, लेकिन योजनाओं को जाकर ज़मीन पे मत देखो ताकि ये रोहिणी सिंह जैसी स्टोरी ना बन जाए और वो रिफ्यूज़ करे संपादक। तो रिफ्यूज़ करने की प्रक्रिया में वो बहुत नैतिक संकट से गुजरता है, हालांकि उससे भी उसे फर्क नहीं पड़ता, पर इससे एक मैसेज चला गया कि वो काम भी आप मत कीजिए, छोड़ दीजिए आप। जैसे आप कभी-कभी करने लगते हैं बहुत सारे पत्रकार कि स्वच्छता अभियान के तहत शौचालय बन गए हैं और वो कागज़ पे बने हैं, हकीकत में नहीं बने हैं। तो ऐसी स्टोरी आती हैं जो व्यवस्था की पोल खोलती हैं, ना कि किसी व्यक्ति व्यवस्था के शीर्ष पर बैठे किसी व्यक्ति के खिलाफ होती हैं। ऐसी स्टोरी की भी गुंजाइश हमेशा के लिए ख़त्म कर दी गई है। तो ये जो मानहानि का नोटिस है ये फॉर्मलाइज करता है एक तरह से जो पहले से प्रक्रिया चली आ रही है डर की या एडिटोरियल गाइडलाइन की, उसको अब वो औपचारिक रूप दे दिया है कि यहाँ से मामला अब ऐसे ही चलेगा कि हम हैं दादा, और दादा जैसा बोलेंगे, क्योंकि हमारे पास बड़े बड़े वकील हैं, वैसा ही चलेगा। और आप देखिएगा एक इसमें दलील चल रही है, फेसबुक पर हम देख रहे थे तो उसमें कह रहे थे कि अगर आप सच्चे हैं तो कोर्ट में जाकर साबित कीजिए। कोर्ट में साबित करना इतना आसान है, उसमें पैसा लगता है ना, उसमें वकील के पास जाना पड़ता है, एक टाइम लगाना पड़ता है। उनके पास तो सुविधा है कि आम जनता का काम छोड़कर सरकारी वकील को आप छुट्टी दे रहे हैं कि एक व्यक्तिगत आदमी का, प्राइवेट आदमी के जाकर केस लड़े, तो वो तो ये मैनेज कर सकते हैं, जबकि वो और बड़े बड़े लोगों को हायर कर सकते थे, लेकिन सरकार के वकील को आप लेकर आते हैं, जब नियम के खिलाफ लेकर आते हैं, तो क्या हम और आप इतनी आसानी से कोई वकील लेकर कोर्ट जा सकते हैं?
लेकिन रवीश, हम देखते हैं कि ये जो लोग जिनके बारे में आप कह रहे हैं कि वो ऐसी स्टोरीज नहीं करना चाहते तो जो योजनाओं के पर्दाफाश करती हैं, जो सच्चाइयाँ जो हैं ज़मीनी स्तर पर उनकी तस्वीर पेश करती हैं, जो बयानों में रहते हैं केवल, जो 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 नेता क्लेम कर रहे हैं, राधे माँ आकर कहीं बैठ जा रही हैं, वो सब स्टोरी खूब कर रहे हैं।
हाँ, वो सब चले, उसमें किसी, क्योंकि उसमें आप व्यवस्था से नहीं टकराते ना।
लेकिन लेकिन एग्जैक्टली, लेकिन हम ये देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे चैनल भी अपने देश में हैं, अखबार भी हैं, जो इतने आज़ाद हैं, स्वच्छंदता के रिपब्लिक बने हुए हैं, लेकिन ये स्वच्छंदता के रिपब्लिक आम आदमी की आम आदमी की मानहानि रोज करते रहते हैं।
नहीं है। हाँ।
ये विपक्षियों की मानहानि करने में I mean इनको इनको कोई संकोच नहीं है।
हाँ, उसमें ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। हम्म।
ये ये किसी भी ऐसे व्यक्ति की मानहानि मानवर्धन कर सकते हैं जिनको समझते हैं कि ये हमारे लिए निरापद है या ये कुछ भी हमारा नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन वो चैनल जो इतने साहसी दिखते हैं आम आम लोगों के लिए, असहमत लोगों के लिए, विपक्षी लोगों के लिए, वो ऐसे मामलों में चुप।
वो चुप रहे इस पे, पूरा चुप रहे। लेकिन एक एक Urmilesh जी एक चीज देखिएगा, हाँ। हमें भारत की जनता पे यकीन रखना चाहिए, वो ये बात समझ रही है, वो ये बात समझ रही है कि कुछ तो है कि प्रेस को मैनेज किया जा रहा है। अगर सब कुछ साफ साफ होता, जैसे आप कह रहे हैं ना कि आप अगर सच हैं तो वकील रख लीजिए, तो आप अगर सच हैं तो प्रेस को मैनेज क्यों करते हैं, है ना, क्यों मैनेज करते हैं? ये बता रहा है ना कि आप प्रेस को मैनेज कर रहे हैं। तो मैं तो बार बार वही कहता हूं कि किसी भी लोकतांत्रिक सरकार का मूल्यांकन सबसे पहले इसी बात से शुरू होना चाहिए कि आपके राज्य में प्रेस कितना आजाद था। वो पहले था कि नहीं था, पहले हो बाद में होगा कि नहीं होगा, आपके राज्य में वो कितना आजाद था, क्या वो आजाद था? नहीं है वो आजाद। और ये यही स्टोरी नहीं Urmilesh जी, आप पहले के तमाम स्टोरीज को देखिए तो इसी तरह से नजरअंदाज किया जाता है। अभी आप कुछ चैनलों के एंकरों की हरकत देखेंगे तो लगेगा कि जो विपक्ष के लोग हैं उन्हें ही जनता ने म, म, वोट दिया हुआ है कि आप विपक्ष में रहते हुए देश की सरकार चलाइए, <laughs> उनकी जवाबदेही ज्यादा है। अच्छा है एक तरह से कि आप चलिए, आप उनको भी कर रहे हैं, आप उनकी मजम्मत कर रहे हैं, लेकिन आप कमजोर पे वार कर रहे हैं, जो मरा हुआ है ना पहले से, आप उसको मार रहे हैं ताकि वो फिर ना उठे, और सत्ता वाले को जो ताकतवर है उसको और ताकतवर बता बना रहे हैं। तो ये असंतुलन जो है ये किसके लिए खराब है?
हमारे आपके लिए नहीं खराब है, ये खराब है गरीब जनता के लिए, क्योंकि हाँ कि अंत में उसकी आवाज़ बंद की जा रही है, हमारी आपकी आवाज़ नहीं बंद की जा रही है, उसको तोड़ा जा रहा है, उसकी कमर तोड़ी जा रही है कि दो दिन और भूखे रह लेना, बोलना मत, क्योंकि तुम जब बोलोगे ना तो तुम्हारा छापने वाला कोई नहीं रहेगा।
वेणु, जो रवीश बात कह रहे हैं कि आई मीन ये जो आ, आ, रोक है, एक तरह की अघोषित सेंसरशिप है, आ, डर है, दहशत है, मैनेजमेंट भी है न्यूज़ का या चैनलों का या अखबारों का। तो ये लोग जो सच नहीं कह रहे हैं, ये केवल पत्रकारिता का नुकसान है या डेमोक्रेसी का, I mean बड़े स्तर पर डेमोक्रेसी का नुकसान है, क्योंकि लोगों तक वो सच नहीं जा रहा है जो पत्रकारिता का काम है। हम हम आरवेल को कोट करते रहते हैं कि खबर वो है जो लोग छुपाना चाहते हैं या दबाना चाहते हैं, खबर वो नहीं है जो जो हर कोई विज्ञापित करना चाहता है, वो तो विज्ञापन हो गया। तो लेकिन वो हो रहा है जो अपने देश में मीडिया में, वो तो बिल्कुल अलग है। तो क्या डेमोक्रेसी पर कितना प्रभाव इसका है जो आप लोग आप लोगों पर भी केसेज हैं और दूर दूर के इलाकों में हैं, ये कितना डेमोक्रेसी को प्रभावित कर रहा है?
देखिए, हमारा तो इन्होंने भारत दर्शन करा दिया। एक केस आइजॉल में चल रहा है, एक अहमदाबाद में चल रहा है, एक भुज में चल रहा है और एक बंगलोर में चल रहा है, पूरे मतलब <laughs> अभी। तो इसका जैसे रवीश कह रहे थे, ये पत्रकारिता का तो नुकसान है ही, क्योंकि जो जर्नलिज्म जो हमें सिखाया गया था, एंटी इस्टेब्लिशमेंट जर्नलिज्म, जो हम जर्नलिज्म स्कूल में पढ़ के, आजकल जो ये जैसे रवीश बोल रहे हैं एंटी ऑपोजिशन जर्नलिज्म हो रहा है कुछ कुछ समय से, और जम के हो रहा है। और जो चैनल उस जो दिखा के जो अपनी लीडरशिप क्लेम कर रही हैं, ये भी मैं कहना चाहूँगा आज आ, आ, आपके इस शो में, मुझे मैंने रिसेंटली मैंने सुना कि गुजरात में कुछ हाउस होल्ड्स हैं, और है भी गुजरात में, जहाँ पे वो मीटर लगते हैं और वहाँ वहीं से 24 घंटे वहाँ चलता होगा मीटर, और वहीं से लगा लगा के दिखा रहे हैं कि वो लीडरशिप पोजीशन में। ये ये एक एक, एक दूसरा एक पह, पहलू है इसका। Urmilesh जी, एक आखिरी, मैं मैं फिर भी थोड़ा सा मैं आशावादी हूँ। मुझे लग रहा है कि जो सोशल मीडिया में जो ये पहली बारी मुझे दिखा कि इस अमित शाह वाली स्टोरी में, जैसे रवि जी कहते हैं कि हर जगह चर्चा चल रही है, चाय के सोशल मीडिया में बहुत घुमा है, और पहली बारी मुझे लगा कि सोशल मीडिया ने बैलेंस बिल्कुल टिल्ट किया है आ, अपने फेवर पे और लोगों की फेवर पे, एज अपोज टू जो मेन स्ट्रीम जो पुराना जो मीडिया है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट मेरे हिसाब से। और सोशल मीडिया आज की तारीख में, ये अरुण शौरी ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोली थी कि हम ट्रेडिशनली बोलते थे कि we must speak truth to power, आप पावर जो है उससे उसके सामने सच रखो, मगर अरुण शौरी ने कहा कि वो ज़रूरी नहीं कि केवल आप उसी पे अपना अपने जो एक्टिविटी को केवल वहीं कन्फाइन करो। उन्होंने कहा कि now we should speak truth to the people. तो ये सोशल मीडिया ये हमें एनेबल करती है कि हम लोगों से भी बात करते रहें।
पावर से बात करने की ज़रूरत नहीं, लोगों से ही बात करते रहो। ये
एक और बात हुई है Urmilesh की इसमें हिंदी की मुख्य धारा के जो अखबार हैं उन्होंने इस खबर को इग्नोर किया और वो सौ करोड़ वाला डाला ऐसे इस तरह से छापा के जैसे किसी ने गलत किया हो और सौ करोड़ की मानहानि का केस डाल के बड़ा सत्य हो जैसे फैसला आ गया हो आज ही की तारीख में। लेकिन जो उस उस मुख्य धारा के नीचे जो कई धाराएँ हैं उसमें बीच की और नीचे की धारा के जो अखबार हैं जिन्हें हम कई बार नज़रअंदाज करते हैं या महत्व नहीं देते हैं जिसमें सांध्य दैनिक होते हैं या वो अपने किसी ज़िले के ठीक ठाक लोकप्रिय या जाने माने अखबार होते हैं उन अखबारों ने वायर की स्टोरी को छापा है।
जी।
हाँ ये
उन अखबारों ने छापा है और काफ़ी प्रमुखता से छापा है। तो ऐसा नहीं है कि देश में हिम्मत खत्म हो गई है डराने वाले ज़रूर बढ़ गए हैं पर ऐसा नहीं है कि डरने वाले ज़्यादा हो गए हैं नहीं ऐसा नहीं है।
और क्षेत्रीय भाषाओं के अखबारों में खूब छपा है।
हाँ आप अभी देखेंगे कि वकीलों के भीतर भी वकील हमारी आज़ादी के लड़ाई के बड़े कोर लोग रहे हैं है ना?
जी।
तो ये जो वकीलों के ज़रिए नोटिस भेजा जा रहा है मैं तो उम्मीद करता हूँ और अपील भी करता हूँ और मानता हूँ कि वकीलों के भीतर वो एक स्वाभिमान रहता है कि वो उस ट्रेडिशन से आने वाले बैरिस्टर के ज़माने के वकील हैं उनके स्वाभिमान का एक बड़ा हिस्सा ये भी रहता है कि उन्होंने समाज और देश के लिए किया है और बहुत कुर्बानी दी है चाहे जैसा भी हो। वकीलों की दुनिया से भी ना और आप देखेंगे छोटे छोटे जिलों से और कस्बे से वकील निकल कर आएँगे और कोर्ट में खड़ा होकर इसकी लड़ाई लड़ेंगे कि ये मानहानि या इस तरह के तरीके का इस्तेमाल कर कर या वकालत का नॉलेज इस्तेमाल करके आप पत्रकारिता या लोग की आवाज़ को ख़त्म नहीं करेंगे। और जब आप ख़त्म भी कर देंगे तो मैं एक और बात कहता हूँ कि वो दिन भी दूर नहीं कि जब न्यूज़ संगठनों के भीतर वकील ही संपादक और पत्रकार बनकर आ जाएँगे। तो ये लड़ाई ऐसे नहीं है।
हम्म।
आज आपको लग रहा है कि हमने ये कप उठा ली है, लेकिन ऐसा नहीं है। वो जो दूसरा जो कप उस चाय को पी चुका है, वो जानता है कि इस कप की अहमियत क्या है।
सिरसा का छत्रपति एक वकील था जो पत्रकार बना।
है ना? हाँ वकील ही था ना। तो वहाँ के भी छोटे छोटे वकीलों ने हम जानते नहीं हैं, लेकिन इतने बड़े संगठन से वो वकील लड़ गए तो इसी तरह से वकील हैं, अच्छे वकील हैं, लड़ जाएँगे वो भी।
या। लेकिन लेकिन रवीश बहुत महत्वपूर्ण बात ये कह रहे हैं आप। हम ये ये भी समझना चाहते हैं अपने दर्शकों के लिए कि पहले के राजनेता और आज के राजनेता थोड़ा सा फ़र्क दिखता है मानहानि के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें।
हाँ।
पहले मानहानि के मामले ज़्यादातर कारपोरेट की तरफ़ से आता था, बड़े व्यापारियों की तरफ़ से आता था या अफसरों की तरफ़ से आता था।
हम्म। हम्म।
जैसे मैं विनोद मेहता को पढ़ रहा था उनकी किताब एडिटर अनप्लग्ड, तो उन्होंने बहुत सारे इश्यूज डिस्कस किए हैं मानहानि के। एक कवि ने उन पर तीस हजारी में कर दिया केस, एक बड़े देश के कारपोरेट ने कर दिया, आई I mean mean, उन्होंने बहुत बड़े कारपोरेट ने, ये सब।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन किसी राजनेता की तरफ़ से नहीं जिक्र आता उनकी किताब में भी।
हम्म।
और और इधर राजनेताओं की जी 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 जी
हमारे राजनेताओं का प्रभाव बड़ा हो गया है, दिल छोटा हो गया है है ना? जब छोटा दिल हो ना तो आपका कद आठ फुट हो या दस फुट हो, दिखाई छोटा ही पड़ता है। हाँ वो ऊंचाई से कद नहीं होता है। पटना यूनिवर्सिटी में देखिए, शत्रुघ्न सिन्हा उसके स्टूडेंट रहे हैं। वही एक ज़माने में ब्रांड एम्बेसडर माने जाते थे। लड़के भी कहते थे कि हमारे यहाँ का कोई अमिताभ बच्चन के मुकाबले पहुँच गया है। हम्म? शत्रु यशवंत सिन्हा हैं, आज वो शताब्दी वर्ष मना रहे, आप उनको नहीं बुला रहे हैं। इसका मतलब दिल छोटा हो गया।
कि आप अगर अपने अपनी सभा में सामने भी वो नहीं जाते अलग बात है, लेकिन आप बुलाते तो। तो हमारे नेता छोटे हो गए हैं दिल से और राजनीति में जो शालीनता है वो ख़त्म हो गई है। तो इसीलिए वो ट्रोल पे ज़्यादा ही उस पर यकीन आने लगा है कि यही उनकी सोच है, वही उनकी ताकत को आगे ले जाएँगे। और इसका एक सफल उदाहरण भी हुआ इस मानहानि का अरविंद केजरीवाल के मामले में। आप देखेंगे कि अरविंद केजरीवाल इससे डरते डरते है ना ये मेरा अपना अध्ययन है हो सकता है वो इसे स्वीकार ना करें सार्वजनिक स्पेस से वो पीछे हट गए। तो सार्वजनिक स्पेस से एक नेता का हमेशा ही बना रहना उस पर किसी को आपत्ति नहीं है और एक नेता को हटा देना क्योंकि आप बने रहने की कोशिश करते हैं ये ठीक नहीं है ये लोकतंत्र में संतुलन की बात नहीं है। दोनों को आने दीजिए सामने हम हम एक मतदाता के रूप में हम दोनों को पचा सकते हैं दोनों को स्वीकार या अस्वीकार कर सकते हैं। तो अरविंद केजरीवाल पीछे हटे हैं। उनकी पूरी पार्टी की आक्रामकता खत्म हुई है और इससे विपक्षी दल के नेता भी कमज़ोर पड़े हैं। और ये तो बाहर की गतिविधि है और भीतर वो डर भीतर गया तो बहुत सारे नेता जो हैं अपनी काली वाली फ़ाइल लेके किसी दूसरी पार्टी में चले जा रहे हैं जहाँ पर ईडी और सीबीआई के लोग नहीं जा सकते नहीं जा सकते। तो वो एक अच्छा रूट है पीछे से निकल कर चले जाते हैं और आजकल वो दूसरे दल में अपने आप को सुरक्षित हो गए हैं। तो ये एक असर हो रहा है ये असर पत्रकारिता में आ, मुझे लगता है कि बहुत बुरा असर है और लोगों के लिए बहुत बुरा है इसमें लोग मारे जाएँगे इसमें।
वेणु, पहले जो मैं अभी रवीश से पूछ रहा था कि पहले के नेताओं पे अगर मामले कोई छपते थे, रिपोर्ट आती थी, पत्रकार कुछ कहते थे, वो नाराज़ होते थे, वो कह भी देते थे कि भाई आप ऐसा क्यों लिखते हैं,
हम्म।
और चाय भी पिलाते थे अगले दिन।
<laughs> लेकिन केसेस करने के बारे में नहीं सोचते थे। आज का हर सत्ताधारी नेता, चाहे वो प्रदेश में है चाहे केंद्र में, धमकी देता है या धमकी दिलवाता है कि आप हमारे खिलाफ बोलेंगे, आप हमारे खिलाफ दिखाएँगे, हम आपको देख लेंगे, चाहे जहाँ देखना हो, कोर्ट में या कहीं भी।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये जो ट्रेंड एक नया आया है, कैसे देखते हैं एक मीडिया पर्सन के रूप
एक तो ये Urmilesh जी एक तो सोसाइटी में जो पोलराइजेशन जो हुआ है उसका भी एक एक मैनिफेस्टेशन है एक पॉलिटिक्स में सो, सोशल पोलराइजेशन। तो हर कोई अब अपने आप को सेल्फ राइटियस बन के घूम रहा है सब कोई चाहे वो गौरक्षक हो चाहे सब कुछ वो एक बड़े एक बड़े एक प्रिंसिपल के नाम पे <laughs> कमिट किया जा रहा है सब कुछ। जैसे संजय गांधी थे आज तो वाड्रा और जे शाह की बात हो रही है। मुझे संजय गांधी के टाइम में पत्रकारिता में तब था जब मैं बिल्कुल कब रिपोर्टर था मुझे ध्यान नहीं कि संजय गांधी ने उसको भी खूब पड़ती थी गालियाँ मगर हाँ। मेरे का किसी पे मानहानि का उसने लगाया और मुझे ध्यान नहीं है। मगर उस वक्त ये कल्चर नहीं था कम था।
में? राजीव गांधी ने मानहानि विधेयक लाया था, लेकिन उसको भारी दबाव के बाद वापस
हाँ उस
एक जगन्नाथ मिश्रा के समय भी आया था।
लेना पड़ा। जगन्नाथ मिश्रा के समय प्रेस बिल आया था और जगन्नाथ मिश्रा को वापस ही नहीं करना पड़ा, बल्कि इसके लिए माफी मांगनी पड़ी। और जगन्नाथ मिश्रा उसके बाद पटना के पत्रकारों द्वारा कोई भी खबर लिखी जाती थी उनके खिलाफ, कभी नहीं, I mean अंदर से जितने नाराज हों, कभी वो जाहिर नहीं करते थे।
ये पॉलिटिकल कल्चर में नहीं था पर आजकल भी ये अब ध्यान दीजिए।
उसको सर सोशल सैंक्शन मिल गया ना उनके सपोर्टर से सोशल सैंक्शन मिल गया है।
सो हाँ मिल गया है हम्म।
तो वो जो कह रहा है ना कि आप अगर सच्चे हैं तो कोर्ट में जाके साबित कीजिए वो उसी सैंक्शन का उसी मंजूरी का हिस्सा है।
ये
वो उनकी उसको ये कहना चाहिए था कि आप गलत हैं या सही हैं वो सरकार के लोग हैं वो अपना डॉक्यूमेंट सामने रख दें है ना?
हाँ।
वो अपनी बात सामने रख दें उन्हें इस तरह से आपको डराना नहीं चाहिए था। तो जनता का जो एक छोटा सा हिस्सा तैयार किया है वो आपके खिलाफ खड़ा कर दिया और अपने साथ। इसका एक नुकसान हो रहा है। देखिए व्यापारी ताकतवर वर्ग है। हम अभी तक क्या कह रहे थे कि जो कमज़ोर है उसकी आवाज़ मार दी गई या मारी जाएगी लेकिन जो ताकतवर है क्या उसके पास आवाज़ बची है क्या? व्यापारी जीएसटी से तीन महीने तक परेशान थे। कोई उनकी आवाज़ को समस्या को क्या उनकी समस्या को उठाना देशद्रोह है या किसी व्यक्ति विशेष की के खिलाफ बगावत है? ऐसा तो नहीं है। एक बहुत अच्छी नीयत से भी लागू की गई कानून नियम में नीति में भी दिक्कतें आ सकती हैं। तो उसकी अगर आप सामान्य रिपोर्टिंग करते हैं तो क्या आप गलत करते हैं?
बिल्कुल।
तो हम लोगों ने जीएसटी पर रिपोर्टिंग की। खुद मैं लिखता था तो बहुत गालियाँ पड़ती थी। लेकिन जब मैं बाज़ार में जा रहा हूँ तो व्यापारी कह रहे हैं कि भाई साहब बहुत बहुत शुक्रिया कम से कम आप बोले तो। मैंने कहा इसमें कौन सी बड़ी बात है? आप राजनीतिक दलों को चंदा देते हैं आप ही नेता बनाते हैं। जब आप डर गए तो मेरे भरोसे कब तक ये आउटसोर्सिंग चलेगी? <laughs> तो थोड़ा आवाज़ के लिए तो आइए। आप अगर प्रेस के लिए नहीं आएँगे हो सकता है कि हमारी बात सही ना हो गलत हो हाँ बहुत जगह उनको पसंद ना हो तो भी आपको सपोर्ट करना चाहिए कि कोई गलत बोलने की भी हिम्मत तो जुटा रहा है तो इसको इस स्पेस में बोलने दो।
हाँ।
लेकिन जो डरा रहा है ना ताकत से उसका साथ किसी को नहीं देना चाहिए।
और पॉलिटिकल
भले ही उसको वोट दे देना चाहिए लेकिन इस काम में उसका साथ नहीं देना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। और पॉलिटिकल एक पहलू है बद्दल अब पॉलिटिकल एलिट्स के अंदर भी एक इस मामले को लेके एक चिंता
या
वो तो सबसे बड़ा डरा हुआ है।
चिंता है क्योंकि सुब्रमण्यम स्वामी अरविंद केजरीवाल राहुल गांधी ये आज सब खड़े हो गए ये कहते हुए कि डीक्रिमिनलाइज किया जाए डेफेमेशन लॉ को हटाया जाए।
या क्रिमिनल डिफेमेशन को हटाया जाए प्रावधान हटाया जाए।
जो जो सुप्रीम कोर्ट में मामला था जो सुप्रीम कोर्ट जज ने उसको वापस लेजिस्लेचर की तरफ़ फेंक दिया।
जी हाँ जी हाँ। कि आप तय कीजिए।
हाँ उन्हें इंटरप्रेट करके डिसीज़न दे सकते थे वो। तो मैं कह रहा हूँ कि ये ये इतना ज़्यादा हो गया कि इनके आपस में ही थोड़ा ये इसका एक अवेयरनेस है कि ये ये हम एक दूसरे के खिलाफ भी यूज़ कर रहे हैं।
लेकिन लेकिन वेणु यही प्रश्न उठता है कि प्रश्न यही उठता है कि अगर
हाँ कमज़ोर लोग तो खैर मर ही रहे हैं वो तो।
जब व्यापारी और उद्योगपतियों की आवाज़ नहीं है तो किसकी आवाज़ है?
किसकी है?
बिल्कुल
है ना?
और जब समाज
एग्जैक्टली
सबसे ज़्यादा निरीह निर्बल तो वही नज़र आते हैं बेचारे जब फ़ोन करते हैं आप हमारी तरफ़ ये ऑफ़ रिकॉर्ड है। मैं क्या ऑफ़ रिकॉर्ड है भाई? तो पहले साठ लाख का बिज़नेस करते थे अब तीन ही लाख का बिज़नेस हो गया है।
हाँ
आप कहिए, आप उठाइए।
तो ये बताने में आप उस पार्टी के सपोर्टर हैं तो ये कहने में आप उस पार्टी से भी तो बगावत नहीं कर रहे हैं ना।
बिल्कुल।
आप एक जेन्युइन फीडबैक दे रहे हैं उस पार्टी को कि तुरंत आप इसको रेक्टिफाई कीजिए ठीक कीजिए इसमें क्या बगावत है? लेकिन आप अपना नाम नहीं देना चाहते। इसका मतलब यह है कि आपकी झोली में भले करोड़ रुपए हैं जबान पे एक शब्द नहीं है सर।
बिल्कुल बिल्कुल।
फिर बेकार है सर।
लेकिन वेणु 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 यही जो प्रश्न उठता है कि आखिर जब हमारे देश में बड़े सियासतदान भी जैसे आपने नाम भी लिया अरुण शौरी से लेकर और अभी तमाम लोग कह रहे हैं मीडिया में एक हिस्सा है अभी रवीश कह रहे हैं कि व्यापारी भी फील कर रहे हैं, तो अगर सभी लोग इस तरह का फील कर रहे हैं और मानहानि के कॉन्टेक्स्ट में जो strategic law suit against public participation की जो धारणा है, जो दुनिया के अनेक मुल्कों में आजमाई गई है, खासकर ऐसे शासकों द्वारा जो निरंकुश हो जाते हैं, जो लोकतंत्र का एक तरह से सम्मान नहीं करते, तो अपने देश में क्यों नहीं कारपोरेट और पॉलिटिकल जो सेंसरशिप इस मानहानि के जरिए जो इम्पोज की जा रही है, इसके खिलाफ कोई इनिशिएटिव लेते हैं लोग? अगर सबके अंदर ये फीलिंग है, स्वामी आपने नाम लिया डॉक्टर स्वामी, अरुण शौरी, यशवंत सिंह, तमाम लोग, तो आखिर इनिशिएटिव क्यों नहीं लिया जा रहा है, क्यों चुप हैं लोग?
असल में Urmilesh जी लिया जा रहा है। मुझे हाल ही में आम आदमी पार्टी के लीडर ने बोला, जिसके खिलाफ कई केसेस हैं, केजरीवाल जी नहीं है, उनके और भी साथ, उन्होंने कहा कि इसको दोबारा सुप्रीम कोर्ट इस मामले को क्यों ना ले जाया जाए कि कि इससे ये हर वर्ग इससे अभी दुखी है और इससे लोगों की आवाज़, लोग लोग मतलब कमज़ोर लोग और औरों की भी आवाज़ दबाई जा रही है। तो एक किस्म से एक एक सोच तो है और इस देखते हैं उसका क्या होता है। अगर पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक दोबारा लाया जाए और फिर सुप्रीम कोर्ट को कहा जाए कि आप इसको रिकंसिडर कीजिए और इसको डिक्रिमिनलाइज कीजिए डेफेमेशन लॉ को, तो हो सकता है कुछ मेरे ख्याल से।
रवीश, 1964 में अमेरिका में भी ये प्रश्न उठा था, क्योंकि न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक विज्ञापन छापा था जो वहाँ के सिविल राइट्स मूवमेंट का विज्ञापन था, और उस विज्ञापन में ये कहा गया था कि आ, किस तरह से दमन हो रहा है उन लोगों का जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन से लेकर ह्यूमन राइट वायलेशंस पर हाँ। सवाल उठा रहे हैं।
हम्म।
उस वक्त वहाँ के पुलिस कमिश्नर ने, जो उस रीजन के सबसे बड़े अधिकारी थे, उन्होंने मानहानि, एक आपराधिक मानहानि का मामला न्यूयॉर्क टाइम्स के खिलाफ डाल दिया। बड़ा बवाल मचा। मार्च 1964 में यह केस दर्ज हुआ और कुछ ही महीने के बाद सुप्रीम कोर्ट अमेरिका के उसने फैसला दिया और ये कहा कि आपराधिक मानहानि किसी भी न्यूज़पेपर, किसी भी रिपोर्टर, किसी भी व्यक्ति के खिलाफ, चाहे वो नागरिक ही क्यों ना हो, आप इस तरह से नहीं इम्पोज कर सकते कि उसने कोई बात कही है जो आपको अच्छी नहीं लग रही है और उसमें अगर थोड़ी सी एक्यूरेसी की भी कमी है तो भी आपराधिक मानहानि नहीं बनता। क्या मेरा सवाल है कि क्या अपने देश में 1964 के आई मीन सलीवन और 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 आ, जो जो न्यूयॉर्क टाइम्स की केस है, सलीवन बनाम न्यूयॉर्क टाइम्स, क्या उसी तरह से the wire बनाम जय अमित शाह की केस के कॉन्टेक्स्ट में एक नए ढंग का वैधानिक या संवैधानिक या कानूनी इनिशिएटिव जरूरत जरूरी लग रहा है?
मुझे लगता है कि ऐसा कुछ होने होगा और ऐसा हमारा अभी देखिए हमारे आसपास ही बहुत सारी चीज़ें जो मैं अपने फेसबुक में खोल रहा था आ, हो रही हैं जो इस बहस इसने एक बहस का मौका भी दिया।
जी जी।
इससे पहले हम मानहानि के बारे में कहाँ इतनी गंभीरता से सोचते थे तो लोग अपने अधिकारों के संदर्भ में संवैधानिक व्याख्याओं के संदर्भ में सोच रहे हैं और ये सही समय है सुप्रीम कोर्ट के लिए भी कि जिस तरह से आपने कई महत्वपूर्ण मामलों में एक बेंच बनाकर तय किया है, इस मामले में भी उन्हें अपनी एक राय देनी चाहिए, क्योंकि इससे समाज का की अभिव्यक्ति का वातावरण प्रभावित हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट को सारा मामला इस पे विधायिका पर नहीं छोड़ना चाहिए, अपनी बात बतानी चाहिए कि संवैधानिक स्थिति क्या है और इससे बहुत बल मिलेगा। और ऐसा करके अभी हाल फिलहाल में सुप्रीम कोर्ट ने समाज सुधार के बड़े महत्वपूर्ण फैसले दिए हैं, तो लोकतांत्रिक सुधार के भी कुछ फैसले उनसे उनसे अपेक्षा की जाती है और इस समय ज़रूर की जाती है कि हमारा हमारा जो न्यायालय है, क्योंकि उन्हीं के दरवाजे का इस्तेमाल करके इस अभिव्यक्ति का हनन किया जा रहा है।
अपेक्षा और इस समय तो ज़रूर।
देखिए, सब पत्रकार जो हैं ताकतवर नहीं है, सबके पास चार वकील नहीं है, मतलब आसान नहीं है कि आप अपनी नौकरी भी करें, फिर आप जाकर एक दूसरा लोड ले लें, किसी बड़े ताकतवर का खुलासा करें, चोरी भी पकड़ें उसकी, और फिर आ, आप ही कोर्ट में पहुंच जाएं पकड़ने की सज़ा में, तो ये ठीक नहीं है। लेकिन मैं ऐसे बता रहा हूं कि समझने के लिए दो किताबें तो आई, एक अभिनव चंद्रचूड़ की किताब है फ्री रिपब्लिक ऑफ रेटरिक, तो उसमें भी डिफेमेशन के बड़े मज़ेदार किस्से हैं।
जी जी।
और फिर आपकी एक किताब है ऑफेंड शॉक डिस्टर्ब वाली किताब है, ये भी गौतम भाटिया की किताब, ये गौतम भाटिया की। इन किताबों को मैं पढ़ रहा था, एक दिलचस्प किस्सा है आ, कि आ, आप मानहानि का एक दूसरा तरीका है ना, आजकल जो आप विज्ञापन वाली बात कर रहे थे, तो वो सिर्फ टीआरपी से नहीं विज्ञापन जा रहा है, सरकार तय कर रही है कि हम इनको विज्ञापन नहीं देंगे आपको, ये आप नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट ने कई बार फैसला दिया। मुझे नब्बे के दशक में राजस्थान पत्रिका का ही किसी आ, कानून के विद्यार्थी ने, वो कहीं पढ़ रहा है, मुझे व्हाट्सएप कर दिया कि आपको ये पढ़ना चाहिए, आजकल ऐसा बहुत हो रहा है। तो लोगों को देखना चाहिए कि किस चैनल में सरकार का विज्ञापन आता है और किस चैनल में सरकार का विज्ञापन नहीं आता है।
बिल्कुल।
इसका आकलन होना चाहिए, विज्ञापन सरकार कहाँ जा रहा है?
जब आप आकलन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा।
अभी राजस्थान पत्रिका स्वयं विक्टिम बना।
हाँ, राजस्थान पत्रिका, जबकि उसे एक बार आदेश मिल चुका है, लेकिन इतनी लंबी लड़ाई है अदालतों की, तब तक आप बहुत कुछ हार जाते हैं। आप विज्ञापन ना देके उसे आर्थिक रूप से कमजोर कर देते हैं, उसका उसकी सारी व्यवस्थाएं जो हैं चरमरा जाती हैं।
आ, मुझे लगता है कि आ, आ, ये जो पहलू है कि आज के दौर में जब आपराधिक मानहानि बड़े ताकतवर राजनेताओं शक्तिशाली कारपोरेट के हाथ में सेंसरशिप का एक बड़ा हथकंडा बन गया है ऐसे दौर में क्यों नहीं भारत की न्यायपालिका खासकर शीर्ष न्यायपालिका जैसा रवीश भी कह रहे हैं आप भी आ, ऐसा सोच रहे हैं कि क्यों नहीं 1964 के अमेरिकन इनिशिएटिव की तरह एक बड़ा इनिशिएटिव लेती है जिससे वेल डिफाइंड बिल्कुल साफ साफ परिभाषित कर दिया जाए कि मानहानि का क्या मतलब है और किस तरह के मामले मानहानि के रूप में दर्ज किए जा सकते हैं और मानहानि से आपराधिक मानहानि का मामला तो बिल्कुल हटा दिया जाए। मुझे लगता है कि आज वो वक्त आ गया है जब न्यायपालिका में सिविल राइट्स मूवमेंट में यहाँ तक कि सियासत और समाज के अन्य हिस्सों में इस पर ज़रूर विचार हो।
पर एक एक रोकना चाहता हूं, आदर्श स्थिति है जिस तरह से भारत सरकार ने अपने एडिशनल सॉलिसिटर जनरल को छुट्टी दी है जय अमित शाह के केस लड़ने के लिए, लोकतंत्र का तकाजा बनता है कि भारत सरकार एक और सरकारी वकील को छुट्टी दे वायर का केस लड़ने का।
जी। जी। वायर।
तो हम वो आदर्श रूप देखना चाहते हैं कि ये है।
हालाँकि कुछ कुछ बड़े बड़े वकील हमें ये बता रहे हैं कि ये ये जो वकील अगर आपके खिलाफ खड़ा हो तो आप इसे एडवांटेज मानिए।
<laughs> तो मुझे लगता है कि सरकार को कहना चाहिए कि हमने उनको भी दिया तो आपको भी देते हैं। लीजिए, ताकि आपका भी काम मतलब और वो फ़ीस पता होनी चाहिए कि क्या वो फ्री में लड़ रहे हैं या नहीं लड़ रहे हैं।
क्या फ़ीस?
आप भी बताइए कि आप वकील को कितना फ़ीस दे रहे हैं या फ्री में लड़ रहे हैं, कौन लड़ रहे हैं, हम आपके फ्री में लड़ रहे हैं।
हमारे तो फ्री में लड़ रहे हैं।
तो ये पता होना चाहिए सरकार को एक वकील इन्हें भी वो सॉलिसिटर जनरल के लेवल का हाँ एक छुट्टी देके, अगर एडिशनल नहीं है तो मेन वाले जो हैं सॉलिसिटर जनरल, उनको ही छुट्टी देके इनका केस लड़ने के लिए
जी।
हमारे तो
खैर खैर आप आप, आप लोग लोकतंत्र का।
भेज देना चाहिए। दोनों लोकतंत्र का काम कर रहे हैं, सरकार भी लोकतंत्र का काम कर रही है।
पैसों पैसों से ज़्यादा हमारे पास वकील हैं आजकल।
जी। खैर वो वो मुझे लगता है कि आ, हर वकील की ये स्वतंत्रता है आ, वो वो आज़ाद हैं कि वो मुफ़्त की केस लड़ें या पैसा लेकर लड़ें।
आप किस्मत वाले हैं। हाँ बिल्कुल हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ लेकिन जो संवैधानिक पद पर है उसकी एक ज़िम्मेदारी है हाँ उसकी ज़्यादा ज़िम्मेदारी है।
लेकिन आपने जो कहा कि भाई जी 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 कि अगर अगर आपने सहूलियत दी है कि आप किसी प्राइवेट केस को लड़ें तो ज़ाहिर है इस पर एक बराबर की एक वो होनी चाहिए, बराबर का एक सिद्धांत होना चाहिए।
हाँ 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 हम्म
ऐसा ना हो कि किसी के लिए आप बहुत और किसी के लिए बिल्कुल नहीं। तो लेकिन जी।
बिल्कुल। इसमें अगर जेटली जी भी आ जाए आपका केस लड़ने के लिए या रविशंकर प्रसाद जी तो आप उनको, आपको भी स्वीकार करना चाहिए।
हाँ। लेकिन हमारा आज की जो आज की चर्चा है, इसको अगर हम एक दो वाक्यों में कंक्लूड करें तो बेहद ज़रूरी है कि मानहानि के खासकर आपराधिक प्रावधान को न्यायपालिका के स्तर पर, बड़े स्तर पर आप सिर्फ़ विधायिका की तरफ़ नहीं छोड़ें, बल्कि इस पर बहस होनी चाहिए और चर्चा के दौरान क्लियर कट ढंग से ये साफ़ होना चाहिए कि मानहानि क्या है, किस तरह के प्रावधानों के तहत, किस तरह की स्थितियों में मानहानि बनती है और कहाँ नहीं बनती है। इससे कम से कम पत्रकारों का जो उत्पीड़न है, मीडिया संस्थानों को जो ऑलरेडी भारत में जो मीडिया की आज़ादी है वो सिमट रही है, पिचक रही है, उसको रोका जा सकेगा और पिचकने से। मुझे लगता है कि ये बहुत ज़रूरी है और शीर्ष अदालत इस पर ज़रूर एक बड़ा इनिशिएटिव लेकर 1964 अमेरिकन इनिशिएटिव की तरह एक वैश्विक प्रभाव छोड़ सकती है। इन शब्दों के साथ आज की चर्चा में आप दोनों लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
नमस्कार।